Hello students, welcome to our channel Shweta study point. Student, आज का हमारा टॉपिक है सामाजिक नियंत्रण। आज के हमारे इस वीडियो में हम सामाजिक नियंत्रण के विषय में जानेंगे। तो आइए जानते हैं सामाजिक नियंत्रण के विषय में। विभिन्न समाजशास्त्रियों का यह कथन है कि समाज एक व्यवस्था का नाम है, अतः इनका मानना है कि समाज का अस्तित्व तभी तक है जब तक उसमें व्यवस्था बनी रहती है। दूसरे शब्दों में कहें तो विभिन्न समाजशास्त्रियों का यह मानना है कि जब तक समाज में व्यवस्था बनी रहेगी तभी तक समाज का अस्तित्व रहेगा। इनका यह कहना है कि समाज के सदस्यों के व्यवहारों को नियंत्रित करके ही यह व्यवस्था बनी रह सकती है। इस व्यवस्था को बनाने में कुछ शक्तियाँ प्रभावी होती हैं। वास्तव में ये शक्तियाँ ही सामाजिक नियंत्रण के रूप में जानी जाती हैं। समाज के प्रत्येक व्यक्ति का यह प्रयास रहता है कि वह अपने स्वार्थों की पूर्ति के लिए दूसरों के हितों को कुचल डाले। व्यक्ति अपनी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए उचित अनुचित का विचार न करके अव्यवस्था को जन्म देता है। कहने का तात्पर्य यह है कि समाज का हर एक व्यक्ति इसी प्रयास में रहता है कि वह अपने स्वार्थों की पूर्ति कर सके, अपनी आवश्यकताओं को पूरा कर सके और अपनी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए व्यक्ति इतना आतुर होता है कि वह सही गलत के बारे में भी नहीं सोचता कि जो कार्य वह कर रहा है वह सही है या गलत है, जिससे समाज में अव्यवस्था उत्पन्न होती है। सामाजिक नियंत्रण ही वह शक्ति है जो व्यक्ति को उद्दंडता करने से रोकती है। इसी विधि से समाज के सदस्यों के व्यवहारों को सुव्यवस्थित तथा नियंत्रित किया जाता है। जिस विधि द्वारा व्यक्ति के व्यवहारों को नियंत्रित किया जाता है वही सामाजिक नियंत्रण कहलाता है। दूसरे शब्दों में कहें तो समाज द्वारा व्यक्तियों एवं समूहों के सामान्य व्यवहारों पर जो नियंत्रण लगाया जाता है, सामान्य रूप से उसे ही सामाजिक नियंत्रण की संज्ञा दी जाती है। वास्तव में सामाजिक नियंत्रण समाजीकरण का पालक व रक्षक है तथा मानव के सामाजिक जीवन की एक अनिवार्य दशा है। सामाजिक नियंत्रण के विषय में और अधिक जानने के लिए आइए जानते हैं सामाजिक नियंत्रण की परिभाषाओं के विषय में। मैकाइवर तथा पेज के अनुसार सामाजिक नियंत्रण का तात्पर्य उस तरीके से है जिससे संपूर्ण सामाजिक व्यवस्था की एकता और उसका स्थायित्व बना रहता है। इसके द्वारा यह समस्त व्यवस्था एक परिवर्तनशील संतुलन के रूप में क्रियाशील रहती है। कहने का तात्पर्य यह है कि मैकाइवर तथा पेज यह मानते हैं कि सामाजिक नियंत्रण वह तरीका है जिससे संपूर्ण सामाजिक व्यवस्था की एकता और उसका स्थायित्व बना रहता है। इनका यह मानना है कि इसी के द्वारा समस्त व्यवस्था एक परिवर्तनशील संतुलन के रूप में चलती रहती है। जोसेफ रोसेक के अनुसार सामाजिक नियंत्रण उन नियोजित अनियोजित क्रियाओं के लिए प्रयोग किया जाने वाला सामूहिक शब्द है, जिससे व्यक्ति को समूह के मूल्यों एवं रीति रिवाजों को सिखाया जाता है, उन्हें मानने का अनुरोध किया जाता है अथवा विवश किया जाता है। दूसरे शब्दों में कहें तो जोसेफ रोसेक यह मानते हैं कि समाज में कुछ ऐसी नियोजित अनियोजित क्रियाएं हैं जिससे व्यक्ति को समूह के मूल्यों एवं रीति रिवाजों को सिखाया जाता है, व्यक्ति से मूल्यों एवं रीति रिवाजों को मानने का अनुरोध किया जाता है अथवा विवश किया जाता है। इनका यह मानना है कि यही नियोजित अनियोजित क्रियाओं के लिए जो सामूहिक शब्द प्रयोग किया जाता है वह सामाजिक नियंत्रण कहलाता है। वहीं एक अन्य समाजशास्त्री का यह मानना है कि सामाजिक नियंत्रण एक दशा है जिसमें व्यक्तियों को अन्य व्यक्तियों द्वारा कार्य या विश्वास के सामूहिक प्रमापों को मानने के लिए, जबकि अन्य आदर्श भी प्राप्त हों, विवश किया जाता है। दूसरे शब्दों में कहें तो इनका यह मानना है कि सामाजिक नियंत्रण एक ऐसी दशा है जो व्यक्तियों को अन्य व्यक्तियों द्वारा कार्य या विश्वास के सामूहिक प्रमापों को मानने के लिए विवश करती है। स्टूडेंट्स, ये थी जानकारी सामाजिक नियंत्रण के विषय में। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन को ज़रूर दबाएं जिससे कि आपको मेरी आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशंस मिल सके।